ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ओम क्लीम कृष्णाय नमः। जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को प्रत्येक वर्ष बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल जी की पूजा आराधना की जाती है और अर्धरात्रि के समय में भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्योत्सव मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण का जन्म कराया जाता है, झूले में उन्हें झुलाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक अर्धरात्रि के समय में किया जाता है और विधि विधान से छप्पन प्रकार के भोग उन्हें अर्पित किए जाते हैं। सनातन धर्म में बहुत विशेष परंपरा है अर्धरात्रि में निशीतकालीन पूजा का जन्माष्टमी के दिन। साल 2022 में भगवान श्री कृष्ण का पाँच हजार दो सौ उनचासवां जन्मोत्सव मनाया जाएगा। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार भाद्रपद मास की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में अर्धरात्रि के समय में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था और तभी से प्रत्येक वर्ष भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्योत्सव मनाया जाता है और इस पर्व को जन्माष्टमी का पावन पर्व माना जाता है। जन्माष्टमी के दिन बहुत से भक्त व्रत धारण करते हैं और रात्रि में भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाने के बाद ही अपना व्रत खोलते हैं। दोस्तों, इस बार जन्माष्टमी के पर्व को लेकर, जन्माष्टमी की तिथि को लेकर भक्तों के मन में बहुत सारे संशय हैं। जैसे कि रक्षाबंधन के समय में दो दिन की तिथि थी और दो दिन ही ये पर्व मनाया गया और इसी प्रकार से जन्माष्टमी के पावन पर्व को लेकर भी लोगों के मन में बहुत से संशय हैं। कई जगह पर जन्माष्टमी का पर्व 18 अगस्त को मनाया जा रहा है और कई मतों के अनुसार 19 अगस्त को जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि जन्माष्टमी कब है, अष्टमी तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और जो भक्त व्रत धारण करते हैं जन्माष्टमी का, उन्हें व्रत किस दिन धारण करना है। रोहिणी नक्षत्र का भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव में विशेष महत्व होता है, तो रोहिणी नक्षत्र कब प्रारंभ हो रहा है और कब समाप्त हो रहा है, निशीथ काल की पूजा कब करनी है, क्योंकि अर्धरात्रि के समय में ही भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्योत्सव मनाया जाता है, तो अर्धरात्रि की पूजा, निशीथकालीन पूजा विशेष रूप से महत्वपूर्ण होती है। तो निशीथकालीन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा और जो भक्त अष्टमी का व्रत कर रहे हैं, जन्माष्टमी का व्रत कर रहे हैं, उन्हें अपना व्रत कब खोलना है, जन्माष्टमी व्रत का पारण करने का शुभ मुहूर्त क्या होगा, मतलब संपूर्ण जानकारी जो भी जन्माष्टमी तिथि से संबंधित है वो मैं आपको आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के तिथि का कि अष्टमी तिथि कब प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त हो रही है। देखिए, अष्टमी तिथि प्रारंभ हो रही है 18 अगस्त की रात्रि में नौ बजकर बीस मिनट पर और अष्टमी तिथि समाप्त होगी 19 अगस्त की रात्रि में दस बजकर उनसठ मिनट पर। तो ऐसे में धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भाद्रपद मास की अष्टमी तिथि में रात्रि में, अर्धरात्रि में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। तो ऐसे में 18 अगस्त को ही हमें अर्धरात्रि के समय में अष्टमी तिथि प्राप्त हो रही है। 19 अगस्त को रात्रि 11 बजे तक अष्टमी तिथि समाप्त हो जाएगी। तो बहुत से भक्तों के अनुसार 18 अगस्त को जन्माष्टमी मनाई जाएगी, क्योंकि 18 अगस्त को अर्धरात्रि के समय में अष्टमी तिथि हमें प्राप्त हो रही है। तो इसी के अनुसार बहुत से भक्त 18 अगस्त को ये व्रत धारण करेंगे और 18 अगस्त को जन्माष्टमी का पावन पर्व मनाएंगे। जबकि कई स्थानों पर सूर्योदयकालीन अष्टमी तिथि को मान्यता दी जा रही है, तो ऐसे में 19 अगस्त को सूर्योदयकालीन अष्टमी तिथि प्राप्त हो रही है। तो इसके अनुसार 19 अगस्त को अष्टमी तिथि यानी कि जन्माष्टमी का पावन पर्व मनाया जा रहा है। विशेषकर मथुरा वृंदावन में जैसे कि बांके बिहारी मंदिर की जो अष्टमी है जन्माष्टमी, वो 19 अगस्त को मनाई जाएगी। और जन्माष्टमी पर दही हांडी का विशेष पर्व मनाया जाता है जो कि 19 अगस्त को ही मनाया जाएगा। तो इस प्रकार से दो दिन की जन्माष्टमी इस बार मनाई जाएगी। कुछ स्थानों पर 18 अगस्त को और कुछ स्थानों पर 19 अगस्त को जन्माष्टमी का पावन पर्व मनाया जाएगा। और अब बात करते हैं जन्माष्टमी में विशेष महत्व होता है रोहिणी नक्षत्र का, क्योंकि धार्मिक शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जब जन्म हुआ था उस समय रोहिणी नक्षत्र था। तो रोहिणी नक्षत्र हमें किस दिन प्राप्त हो रहा है? तो देखिए, रोहिणी नक्षत्र का प्रारंभ हो रहा है 19 और 20 अगस्त की रात्रि में, मतलब 19 अगस्त को देर रात्रि एक बजकर तिरपन मिनट से, और रोहिणी नक्षत्र समाप्त होगा 21 अगस्त को सुबह चार बजकर चालीस मिनट पर। तो ऐसे में रोहिणी नक्षत्र ना तो हमें 18 अगस्त को प्राप्त हो रहा है और ना ही हमें 19 अगस्त को भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के समय प्राप्त हो रहा है। 19 अगस्त की देर रात्रि में रोहिणी नक्षत्र जरूर है, लेकिन निशीथ काल की पूजा जब होती है, निशीथ काल की पूजा के शुभ मुहूर्त में रोहिणी नक्षत्र नहीं होगा, उस समय कृतिका नक्षत्र होगा। तो ऐसे में अष्टमी तिथि के आधार पर ही इस बार जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा और इसी वजह से इस बार साल 2022 में जन्माष्टमी दो दिन की लग रही है, क्योंकि कई स्थानों पर अष्टमी अर्धरात्रि की मान्यता दी जाती है और कई स्थानों पर सूर्योदयकालीन अष्टमी को मान्यता दी जा रही है। तो ऐसे में 18 अगस्त और 19 अगस्त दोनों ही दिन जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। आप किस दिन मना रहे हैं जरूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अब बात करते हैं निशीतकालीन पूजा का शुभ मुहूर्त, क्योंकि अर्धरात्रि के समय में भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्योत्सव मनाया जाता है। तो निशीत काल की पूजा जिस प्रकार से दो दिन की जन्माष्टमी लग रही है, उसी प्रकार से दोनों दिन के शुभ मुहूर्त के बारे में मैं बात कर रही हूँ। तो 18 अगस्त को अगर आपने जन्माष्टमी का व्रत धारण किया है और 18 अगस्त की रात्रि में जो आप पूजा करेंगे तो उसका शुभ मुहूर्त है, निशीत काल की पूजा का शुभ मुहूर्त है 18 अगस्त रात्रि बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। कुल समय होगा चौवालीस मिनट का और इसी समय आपको भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्योत्सव मनाना है। और अब बात करते हैं कि अगर आपने 19 अगस्त को जन्माष्टमी का व्रत धारण किया है और 19 अगस्त को आप भगवान श्री कृष्ण की पूजा कर रहे हैं, जन्माष्टमी का अर्धरात्रि का प्राकट्योत्सव मना रहे हैं, तो ऐसे में निशीतकालीन पूजा का शुभ मुहूर्त है 19 अगस्त की रात्रि बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। तो कुल चौवालीस मिनट का समय आपको प्राप्त हो रहा है 19 और 20 अगस्त की रात्रि में भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्योत्सव मनाने के लिए। और अब बात करते हैं कि अगर आपने जन्माष्टमी का व्रत रखा है तो आपको व्रत कब खोलना है, पारण कब करना है। देखिए, जन्माष्टमी के व्रत में जो व्रत करने का और पारण करने का शुभ मुहूर्त होता है, जैसे कि बहुत से भक्त रात्रि में जब अर्धरात्रि की पूजा करते हैं तो भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के बाद ही वो प्रसाद खाकर अपना व्रत खोल लेते हैं। जो भी फल इत्यादि अर्पित करते हैं भगवान को, उसी में से फल खाकर, प्रसाद खाकर अपना व्रत खोल लेते हैं। लेकिन बहुत से भक्त सुबह के समय व्रत खोलते हैं। कई भक्त रोहिणी नक्षत्र समाप्त होने के बाद अपना व्रत खोलते हैं और कई भक्त अष्टमी तिथि समाप्त होने के बाद ही अपना व्रत खोलते हैं। तो भक्तों के अपने नियम होते हैं। लेकिन अगर आपने 18 अगस्त को व्रत धारण किया है जन्माष्टमी का, तो 19 अगस्त को सुबह सूर्योदय के बाद, मतलब पाँच बजकर बावन मिनट के बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। लेकिन अगर आप अष्टमी तिथि समाप्त होने के बाद अपना व्रत खोलना चाहते हैं तो ऐसे में 19 अगस्त की रात्रि में दस बजकर उनसठ मिनट के बाद अष्टमी तिथि समाप्त होगी, तो आप 11 बजे के बाद अपना व्रत खोल सकते हैं। तब तक आप फलाहार इत्यादि कर सकते हैं। और जो भक्त 19 अगस्त को व्रत धारण कर रहे हैं जन्माष्टमी का, वो 20 अगस्त को व्रत खोलेंगे, 20 अगस्त को जन्माष्टमी व्रत का पारण करेंगे और उनके लिए पारण करने का शुभ मुहूर्त होगा 20 अगस्त को सूर्योदय के बाद, मतलब पाँच बजकर बावन मिनट के बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में जन्माष्टमी व्रत के संबंध में संपूर्ण जानकारी मैंने आपसे शेयर की है, जैसे कि 18 अगस्त, 19 अगस्त दोनों ही दिन के शुभ मुहूर्त के बारे में, दोनों ही दिन के पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में और पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में भी संपूर्णता से जानकारी मैंने आपसे शेयर की है। जन्माष्टमी का पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व होता है। सनातन धर्म में जन्माष्टमी बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल की पूजा जरूर करनी चाहिए। बहुत से भक्त जन्माष्टमी का व्रत धारण करते हैं, लेकिन बहुत से भक्त जन्माष्टमी का व्रत नहीं भी करते हैं। तो आप व्रत करते हैं तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है, लेकिन अगर आप किसी भी कारणवश जन्माष्टमी का व्रत नहीं करते हैं तब भी आपको भगवान श्री कृष्ण की पूजा आराधना जरूर करनी चाहिए। भक्ति भाव से उनके नाम का, मंत्र का स्मरण करना चाहिए। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण के नाम मात्र के स्मरण करने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिल जाती है और भगवान श्री कृष्ण की असीम कृपा प्राप्त होती है। किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो, जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने मात्र से ही वो मनोकामना पूर्ण हो जाती है। तो बहुत महत्वपूर्ण होता है सनातन धर्म में जन्माष्टमी का पावन पर्व। बहुत धूमधाम से, बहुत भक्ति भाव से इस पर्व को हमें मनाना चाहिए। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। ये एकमात्र जरिया है जिससे मुझे पता चलता है कि ये वीडियो आपके लिए उपयोगी है, आपको पसंद आ रही है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर किया कीजिए और कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा लगाइए। अगर आपका कोई सुझाव हो, कोई प्रश्न हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। कोई विशेष वीडियो आप देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लेंगे तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।